हे गाइस तो आज हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग टू इंटू टू डिजिट का मल्टीप्लाई कर सकते हैं बहुत ही ईजी वे में। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं टू इंटू टू डिजिट में एग्जाम्पल से। तो मान लीजिए हम लोग को गिवन है फोर्टीन इंटू ट्वेंटी वन, ये दो डिजिट को हम लोग को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो हम लोग ऐसे लिखते हैं फोर्टीन इंटू ट्वेंटी वन। तो स्टेप वन जो होता है, स्टेप वन में हम लोग करेंगे लास्ट टू डिजिट है उसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो फोर इंटू वन करेंगे तो फोर मिलेगा। फिर स्टेप टू में जो हम लोग ये डिजिट है वन इंटू वन और फोर इंटू टू करके ऐड कर देंगे, यानी ऑल्टरनेट डिजिट को मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे। तो one into one plus four into two, तो जो कि हो जाएगा फोर टू एट प्लस वन नाइन हो जाएगा, ठीक है। फिर स्टेप थ्री देखेंगे, स्टेप थ्री में फर्स्ट टू डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन इंटू टू जो कि हो जाएगा टू, और फिर इसको लिख देंगे तो हम लोग का आंसर हो जाएगा टू नाइन्टी फोर, ठीक है। तो हम लोग अगर दूसरा डिजिट का एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे fifteen into twenty two given है हम लोग को, ठीक है। तो हम लोग लास्ट टू डिजिट क्या हो जाएगा, फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी टू ऐसे लिख सकते हैं। तो स्टेप वन जो होगा, स्टेप वन में होगा हम लोग का फाइव इंटू टू जो कि होगा टेन होगा, तो जीरो बारह लिखते हैं, वन स्मॉल में लिखते हैं, ठीक है। फिर इसमें ऑल्टरनेट डिजिट को मल्टीप्लाई करते हैं तो one into two plus five into two हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फाइव टू से टेन प्लस टू ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। और फिर स्टेप थ्री जो होगा, स्टेप थ्री जो होगा उसमें हम लोग करेंगे one into two is equal to two, ठीक है। तो हम लोग लिख लेते हैं लास्ट डिजिट जीरो, फिर इसमें ट्वेल्व में से वन ऐड करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा, और फिर थर्टीन में वन बचा तो two plus one is equal to three, तो थ्री थर्टी इसका आंसर हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं कितना आसानी से हम लोग टू डिजिट को मल्टीप्लाई कर सकते हैं।
तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए चैनल को Subscribe कर दे और bell icon को प्रेस कर दे। Thank.